Kisan भाइयों, आज आपको बताएँगे गोभी की खेती के बारे में। गोभी या फूल गोभी जो भी हो, वो सब एक ही तरह से खेती किया जाता है। कुछ में थोड़ा ज़्यादा खाद दिया जाता है, कुछ में कम दिया जाता है। आज ऑर्गेनिक विधि से भी बताएँगे। इससे पहले सारा हाइब्रिड वेराइटी का भी बता दिए हैं, आप इसी चैनल पे खोज सकते हैं। बहुत सारा वीडियो है गोभी पे, आप वो भी देख सकते हैं। अगर आप अब गोभी लगाना चाहते हैं, अगर आप बिहार यूपी से हैं तो यहाँ आप गोभी लगा सकते हैं और आप लाखों कमा सकते हैं। इससे ये होता है बेनिफिट, जो आप जैसे ही गोभी लगाइएगा मार्केट में एक बार गोभी आ जाता है, इसीलिए आप दो तीन टर्म में करके लगा सकते हैं। अब आपको बीज गिराने की आवश्यकता नहीं होगी। अब आप इसका बीज कहीं से ले आएँ, मतलब प्लांट खरीद के, वो सौ रुपये में आपको देगा, मतलब एक सौ प्लांट एक रुपये या आठ आने के हिसाब से देगा। आप जो भी मिले आपके क्षेत्र में वहाँ से ला सकते हैं और वो लगा सकते हैं। इसके लिए आपको मिट्टी की बात करें तो उपयुक्त मिट्टी आपको सेवन से कम इसका पीएच मान होना चाहिए। दोमट मिट्टी सही और उपजाऊ होता है, बलुई मिट्टी भी हो जाता है, जहाँ आपको बारिश या कहीं बाढ़ की समस्या हो वहाँ भी लगा सकते हैं, क्योंकि अब वहाँ से पानी नीचे चला गया होगा और पानी का निकासी अच्छा होना चाहिए। इससे ये होता है जो पानी आपका जल भराव नहीं होता है और आपका फूल गोभी बहुत अच्छा उत्पादन देता है, या बंदा गोभी जो भी हो आप उसका प्लांट ही ले आएँ और उसे लगा दें। अगर बीज गिराना चाहते हैं तो बीज गिरा सकते हैं और 24 दिन बाद फिर प्लांट उखाड़ने के लिए तैयार हो जाएँगे। और इसका उन्नत किस्म के बात करें तो बहुत सारा उन्नत किस्म आता है, आपको मध्य प्रकार की प्रजाति आती है और इसमें केजी वाला भी आता है, हाइब्रिड किस्म भी आता है। और इसके गोभी की खेती के लिए आप बरसात के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक आप कर सकते हैं। अगेती के लिए हो जाता है और उसके बाद पिछेती होने लगता है नवंबर तक। इसके बाद पिछेती जितना है दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक लोग लगाते रहते हैं और वो काटते रहते हैं। एक बार आप लाइए, पाँच कट्ठा का एक बार होगा तो उससे ज़्यादा उत्पादन हो गया, फिर पाँच कट्ठा का आप दस दिन बाद रोपें, ऐसे ही करके दस दिन के अंतराल पे रोपिएगा, बहुत सारा आपको उत्पादन देगा। आपके मार्केट क्षेत्र में जितना भी गोभी है उससे ज़्यादा आपका उत्पादन होगा। अगर एक बार रोप दीजिएगा बीस पच्चीस कट्ठा तो एक बार सभी किसानों का मार्केट में आ जाता है, तो उसमें दिक्कत हो जाता है और वो बिकने में थोड़ा कम हो जाता है, जिससे आपको बेनिफिट नहीं हो पाएगा। फूलगोभी की खेती के लिए आप अक्टूबर मध्य तक कर लेना चाहिए, अभी आराम से आप कर सकते हैं। सितंबर से पहले अच्छी जुताई कर देना चाहिए, ऐसे नहीं किए होंगे तो ज़रूर कर दें, क्योंकि जल भराव की स्थिति में यहाँ बिहार यूपी में तो बारिश हो गया था और सभी जगह मानसून आ जाने के कारण वो पानी ज़्यादा हो गया था, तो वहाँ अब पानी निकलने लगा है, तो वहाँ आप अपना जुताई कर दें, दो तीन कल्टीवेटर चला दें और पाटा लगा के समतल भुरभुरी मिट्टी बता दें। पचास सेंटीमीटर की दूरी पे थाला बनाए, जो थाला मतलब जिसमें प्लांट आप लगा सकते हैं, और पानी के निकासी के समुचित व्यवस्था हो। और फूलों के बीज की बात करें तो साढ़े चार सौ से पाँच सौ ग्राम प्रति हेक्टेयर के दर से लगता है। इसमें बाविस्टीन मिला के आपको लगा के इसे बुआई कर देना चाहिए और ऐसे ही करके रोपाई कब करना चाहिए, जलवायु के अनुसार फूल गोभी की खेती करना चाहिए। अगेती की किस्म के तो खेती हो गया ख़त्म, उस पर भी वीडियो बनाए थे। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। पौधे से पौधे की दूरी 45 से 50 सेंटीमीटर होना चाहिए। पंक्ति से पंक्ति की दूरी 45 से 50 सेंटीमीटर ही होना चाहिए। मतलब 45 से 50 एक हाथ की दूरी पे आप लगा सकते हैं बहुत आराम से। दोनों फूल गोभी का जितना भी गैप रहेगा उससे हवा जाएगा और उससे आपका प्लांट अच्छा होगा। और बेड विधि द्वारा करें, इसमें थोड़ा आपको सल्फर ज़्यादा दीजिएगा तो उतना ज़्यादा उत्पादन होता है। और इसके उर्वरक प्रबंधन की बात करें, 10-15 दिन के अंतराल पर सिंचाई करना होगा। फूल गोभी की कोई भी किस्म में उर्वरक थोड़ा ज़्यादा लगता है, आप इसमें सड़ी हुई गोबर की खाद भी दे सकते हैं और उसे जोताई करवा दें। जैविक खाद भी दे सकते हैं, जैविक खाद से थोड़ा कम उत्पादन होता है और जैविक खाद दीजिएगा तो वो तीन चार महीने बाद इसका उत्पादन आने लगेगा, तब तक पता चलेगा आपका कट गया। इसलिए आप इसे कोई भी खाद उर्वरक की आवश्यकता जो जो होगी वो दे। एक बोरा आपको सल्फेट लग जाएगा, जितना ज़्यादा सल्फेट दीजिएगा उतना ही अच्छा उत्पादन हो जाता है, लेकिन खेत खराब होने का चांस रहता है सल्फेट से। आपको इसको खरपतवार नियंत्रण करना चाहिए। गोली की कटाई आपका करने के लिए इसका जितना दिन का वैरायटी आप लगा रहे हैं वो आप देख लीजिए और परिवहन की व्यवस्था कर ले, तब फूल का सुरक्षा से काटें, नहीं तो काटते समय खरोंच रगड़ आ जाता है तो उससे फूल बिकने में नहीं होता है। और फूलों की कटाई सुबह और शाम ही करें तो समय और उससे ज़्यादा नहीं करें। उन्नत किस्म की खेती के बात करें तो 150 से 250 क्विंटल पैदावार प्रति हेक्टेयर में देता है और इसका ऊपर 300 से 400 क्विंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त हो जाता है। अगर आप इसका आराम से खेती कीजिएगा, मतलब बहुत अच्छा से कीजिएगा।